नमस्कार, आप सभी का BHU Study Capital हमारे इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, BHU वाराणसी की तरफ से आप सभी के लिए एक लेटेस्ट अपडेट कि विश्वनाथ मंदिर का द्वार दर्शनार्थियों के लिए खुल गया है। यानी विश्वनाथ मंदिर जो कि लॉकडाउन में समय समय पर खुलता रहा, समय समय पर बंद होता रहा, लेकिन सावन महीने के प्रथम दिन से ही जो विश्वनाथ मंदिर का शेड्यूल है वो बना दिया गया है कि मंदिर जो है वो ओपन होगा और मंदिर ओपन होगा तो आप सभी को दर्शन करने के लिए एक लाभ मिलेगा। और आप सभी को पता है कि महादेव के आशीर्वाद से पूरी काशी नगरी, पूरी काशी नगरी हर हर महादेव के नारे से ही अपना शुरुआत करती है और हर हर महादेव के नारे से ही अपना एक प्रकार से दिन का अंत करती है। तो महादेव का आशीर्वाद इस काशी नगरी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है और हम सभी के लिए भी महादेव एक प्रेरणादायक बनते हैं। महादेव का ही आशीर्वाद लेकर के हम सभी लगातार अपने दिन की शुरुआत करते हैं और दिन में जो भी पॉजिटिव चीज़ें हैं, जो भी सकारात्मक चीज़ें हैं वो करते हैं। तो आइए देखते हैं कि विश्वनाथ मंदिर जो कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय BHU के कैंपस के अंदर है, उसकी टाइमिंग क्या होगी, किस टाइम पर वो खुलेगा, कब आपके दर्शन के लिए खुलेगा, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में जानने का प्रयास करते हैं। तो जैसा कि अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसमें BHU ऑफिशियल के मैं ट्वीट दिखा रहा हूँ क्योंकि BHU कैंपस भी ये मंदिर है, तो यहाँ का जो भी चीज़ें संचालित होती हैं वो BHU ऑफिशियल के द्वारा संचालित की जाती हैं। तो इसमें बताया जा रहा है कि सामान्य दिनों में यानी सोमवार छोड़ करके सामान्य दिनों में प्रातः सात बजे से दस बजे के बीच में मंदिर खुला रहेगा। उसके बाद शाम यानी अपराह्न तीन बजे से लेकर के शाम छः बजे तक मंदिर खुला रहेगा। यानी तीन घंटे सुबह मंदिर का कपाट खुला रहेगा, तीन घंटे शाम को मंदिर का कपाट खुला रहेगा। सामान्य दिनों में आप दर्शन कर सकते हैं। बात करें श्रावण मास का, सोमवार का दिन अति महत्वपूर्ण होता है, बहुत सारे लोग आते हैं दर्शन करने के लिए। तो महादेव का आशीर्वाद यदि आप सोमवार के दिन लेना चाहते हैं तो प्रातः चार बजे से मंदिर खुल जाएगा और रात्रि नौ बजे तक कैंपस यानी मंदिर वो खुला रहेगा। यानी सोमवार के दिन जिन दर्शनार्थियों को दर्शन करना है तो प्रातः चार बजे से लेकर के रात नौ बजे तक आपके लिए दर्शन के लिए ये खुला रहेगा। तो ये लेटेस्ट अपडेट आप सभी दर्शनार्थियों के लिए जो भी बनारस के हैं या फिर जो भी महादेव के नगरी में आना चाहते हैं, महादेव का दर्शन करना चाहते हैं, बहुत सारे लोग अलग-अलग सिटीज़ से, अलग-अलग जगहों से टूरिस्ट प्लेस को समझ करके बनारस में आते हैं, घूमते हैं। और सावन का महीना एक महत्वपूर्ण दिवस बन जाता है, एक महत्वपूर्ण समय बन जाता है जो एक महीने में लगातार लोग महादेव के आशीर्वाद लेने आते हैं। बहुत सारे बच्चे भी जो BHU Entrance Exam की तैयारी कर रहे होंगे वो भी आशीर्वाद लेने हो सकता है आए। अगर नहीं भी आपको मौका मिलता है आने का तो आप घर से ही महादेव का आशीर्वाद लें और महादेव से ये जरूर कहें कि महादेव हमारी ये मनोकामना पूरी कीजिए एंट्रेंस एग्जाम की। और मैं भी महादेव से जब भी दर्शन करने जाऊंगा आज या फिर सोमवार के, हर एक सोमवार को मैं खुद जाऊंगा दर्शन करने, महादेव से आप सभी के लिए भी मैं आशीर्वाद मांगूंगा कि आप सभी की जो मनोकामनाएं हैं, जो सच्चे ढंग से अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, जो सच्चे ढंग से अपना कर्तव्य निष्ठा से काम कर रहे हैं, मैं उन सभी के लिए आशीर्वाद मांगूंगा कि महादेव उन्हें आशीर्वाद दीजिए और आपके आशीर्वाद से ये बच्चे अगर BHU कैंपस में आते हैं तो आपका आशीर्वाद जरूर लेंगे। तो आप सभी महादेव का आशीर्वाद अपने घर बैठे बैठे ले सकते हैं। अपने महादेव का आशीर्वाद जरूर लीजिए। जो लोग बनारस में हैं महादेव का आकर के आशीर्वाद लीजिए। महादेव का कपाट खुल चुका है, मैंने समय आपको बता दिया है। सामान्य दिनों में सुबह सात बजे से दस बजे तक और शाम को तीन बजे से लेकर के छः बजे तक। प्रत्येक सोमवार को इस सावन के महीने में सुबह चार बजे से लेकर के रात नौ बजे तक तो आप सभी दर्शन करने के लिए आइए और आप सभी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए मैं महादेव की तरफ से आपको आशीर्वाद जरूर मांगूंगा और महादेव का आशीर्वाद रहेगा तो आप सभी एंट्रेंस एग्जाम जरूर क्रैक करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट करने वाले सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। BHU बनारस से रिलेटेड अपडेट, सूचनाएं और जानकारियाँ समय पर और सही जानकारियाँ आपको मिलती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।